गुड मॉर्निंग गाइस, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 19 अगस्त के Current Affairs. उससे पहले हम लोग कल के क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। तो देखते हैं हमारा कल का पहला क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन था हमारा कि भारतीय बैंक ने सशस्त्र बलों के लिए शौर्य केजीसी कार्ड नाम से एक विशेष कार्ड लॉन्च किया है। तो यहाँ पे कौन सा बैंक है? एचडीएफसी बैंक है जिसने इस कार्ड को लॉन्च किया है। फिर हमारा भारत में वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? तो गोवा में इसका आयोजन किया जाता है। और इसका आयोजन होगा कब? तो 20 से 28 नवंबर के मध्य होगा गोवा में। नेक्स्ट है हमारा सुरेश रैना ने किस तरह के क्रिकेट से संन्यास लेने का ऐलान किया है? तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से। और इसी तरह ये बिलोंग कहाँ से करते हैं? ये यूपी से बिलोंग करते हैं। जबकि महेंद्र सिंह धोनी ने भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा किया है। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये झारखंड के रांची से बिलोंग करते हैं। ठीक, अगला हमारा भारत के पूर्व खिलाड़ी मणितोम्बी सिंह का 9 अगस्त को निधन हो गया। वो किस खेल से जुड़े हुए थे? तो फुटबॉल से जुड़े हुए थे मणितोम्बी सिंह। ठीक है, अगला है हमारा फिर आईसीसी ने हाल ही में इनमें से किस भारतीय घरेलू अंपायर को इंटरनेशनल पैनल में शामिल किया है? तो अनंत पद्मनाभन को इसमें शामिल किया गया है। अगला हमारा इजराइल के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला पहला खाड़ी अरब देश कौन सा है? तो संयुक्त अरब अमीरात है पहला खाड़ी अरब देश। ठीक है, और इसको कौन सा समझौता कहा गया है? तो अब्राहम समझौता कहा गया है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा जापान के बाद अब कौन सा विकसित देश मंदी की चपेट में आ गया है? तो यूनाइटेड किंगडम। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लगातार दो क्वार्टर की जीडीपी जो थी वो निगेटिव रही है, तो इस वजह से इसको मंदी की चपेट में घोषित कर दिया गया है। अगला हमारा भारत के पहले प्राइवेट रॉकेट इंजन का सफल परीक्षण किस कंपनी ने किया है? तो स्काई रूट एरोस्पेस ने किया। इसका नाम क्या है? रमन है इसका नाम। बाकी नेक्स्ट हमने आपको बता ही दिया है। फिर है पीएम नरेंद्र मोदी ने चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले से देश के नाम का संबोधन किस हेल्थ मिशन का ऐलान किया? तो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का यहाँ पे ऐलान किया गया है। अब हम लोग आज के पहले क्वेश्चन की बात करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा, भारत के राष्ट्रपति द्वारा मरणोपरांत किसे कीर्ति चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इनका नाम है अब्दुल रशीद कालश। इनको सम्मानित किया गया है कीर्ति चक्र पुरस्कार से। यहाँ पे कुल चौरासी वीरता पुरस्कारों को मंजूरी दिया गया है। ठीक है, जिसमें जम्मू कश्मीर पुलिस के हेड कांस्टेबल अब्दुल रशीद कालस को मरणोपरांत कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है। ठीक, शांति काल में तीसरा सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है ये। शौर्य चक्र को lieutenant colonel Krishna Singh Rawat, major Anil Urs और हवलदार आलोक कुमार दुबे और IAF wing commander Vishakh Nair सहित नौ नौसेना कर्मियों को प्रदान किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे कुल नौ ऐसे सेना कर्मी हैं जिनको शौर्य चक्र प्रदान किया गया है।
इसके अलावा राष्ट्रपति ने सेना के 60 जवानों को सेना मेडल, चार नौसेना पदक और पाँच वायु सेना पदक प्रदान किए हैं। ठीक है, फिर हमारा वह कौन सा पड़ोसी देश है जिसके साथ भारत ने एयर बबल समझौता किया है? तो मालदीव के साथ भारत ने एयर बबल समझौता किया है। तो सबसे पहले इस समझौते के बारे में जान लेते हैं। ये देखिए, एक द्विपक्षीय समझौता व्यवस्था है जिसमें दो देशों की एयरलाइंस कुछ रेगुलेशन और प्रतिबंधों के साथ अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का परिचालन कर सकती हैं। ठीक, तो मालदीव पहला पड़ोसी देश है जिसके साथ भारत ने एयर बबल समझौता के समझौते के तहत परिवहन सेवाएँ शुरू किया है। Directorate general of civil aviation के महानिदेशक ने घोषणा किया है कि किसी भी प्रकार का वैध वीजा रखने वाले भारतीय एयर बबल समझौते के तहत अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा की हवाई यात्रा कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा छूट भी दी जाती है। फिर हमारा भारतीय रेलवे ने किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज निर्माण कर रहा है? तो दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज कहाँ पे बन रहा है? मणिपुर में बन रहा है। ठीक है, कहाँ पे? मणिपुर। और इसका, इस पुल की ऊंचाई कितनी होगी? 141 मीटर ऊंचा होगा यह पुल। इसने मोंटेनेग्रो यूरोप में 139 मीटर ऊंचे माला रिजेका पुल के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है। यह पुल 111 किलोमीटर लंबी जिरीबाम तुफुल इम्फाल रेलवे लाइन परियोजना का एक हिस्सा है, जिसमें अगर हम लोग सुरंगों की बात करें तो कुल 45 सुरंग है। इस परियोजना में बारहवीं सुरंग उत्तर पूर्व में सबसे लंबी सुरंग होगी। ठीक, 17 अगस्त 2020 को केंद्रीय मंत्री श्री नितिन गडकरी ने मणिपुर में 13 राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। ये परियोजनाएँ 3000 करोड़ की थी, याद रखिएगा। फिर हमारा हाल ही में किसे बीएसएफ का निदेशक बनाया गया है? तो राकेश अस्थाना को बनाया गया है बीएसएफ का निदेशक। वर्तमान में आ, इंडो इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस के प्रमुख एस एस देसवाल इस साल मार्च से बीएसएफ का अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे थे। ठीक है, लेकिन अभी सीमा सुरक्षा बल का नया महानिदेशक किसे बनाया गया है? राकेश अस्थाना को बनाया गया है। अस्थाना की बात करें तो ये वर्तमान में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का अतिरिक्त प्रभार संभालने के साथ साथ bureau of civil aviation security की भी कमान संभाल रहे थे, जो कि पाकिस्तान के साथ लगने वाली 2280 किलोमीटर लंबी सीमा पर तैनात सीमा सुरक्षा बल के पूर्णकालिक प्रमुख के रूप में प्रभार ग्रहण करेंगे। इसके अतिरिक्त तो 1986 के एक अन्य आईपीएस अधिकारी हैं जावेद अख्तर को fire services, defence, civil defence और होम गार्ड का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। बीएसएफ की स्थापना कब हुई थी? 1 दिसंबर 1965 को, और इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में।
फिर हमारा हाल ही में चर्चित सब सलाइवा डायरेक्ट संबंधित है। तो कुछ मतलब अगर इसको हम लोग देखें तो आपको पता होगा कि कोविड का जो परीक्षण है वो सलाइवा से भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सलाइवा डायरेक्ट जो संबंधित है ये किससे है? ये कोविड नाइन्टीन के परीक्षण से है। कोविड नाइन्टीन परीक्षण को सलाइवा डायरेक्ट के नाम से जाना जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा राइट आंसर, ठीक। संयुक्त राज्य अमेरिका के खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने कोविड नाइन्टीन के लिए एक नए लार आधारित प्रयोगशाला परीक्षण की आपातकालीन उपयोग को अधिकृत कर दिया है, ठीक है। यह कोरोना वायरस संक्रमण के लिए एक नया रैपिड डायग्नोस्टिक परीक्षण है जो कि मुख्य तौर पर लार के नमूनों का उपयोग करता है। यह नया परीक्षण संक्रमण का पता लगाने के लिए उपयोग की जाने वाली पारंपरिक विधियों की अपेक्षा अधिक सरल और अधिक मितव्ययी है। इसकी संवेदनशीलता 93% है। जब लार के नमूने में वायरस की प्रतियां 6 से 12 प्रति माइक्रोलीटर तक भी है तो भी यह परीक्षण व्यक्ति में संक्रमण का पता लगा सकता है, ठीक। अब देखिए ऐप आ गया है तो जिन लोगों ने ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है वो ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। इसके अलावा आपको बता ही दिया गया है कि पेड क्लासेस भी आने वाली है, जिसमें सबसे पहले आपके लिए डेली कांस्टेबल की क्लास शुरू की जाएगी, ठीक। तो आप लोग रेडी रहिएगा। कोशिश किया जा रहा है कि विद इन अ वीक आपको ये क्लास प्रोवाइड कर दिया जाए, ठीक है, ताकि जिन लोगों ने भी फॉर्म भरा उनकी तैयारी अच्छी हो। अगला हमारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए कब पहली बार विश्व सौर प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन आयोजित करेगा? तो यहाँ पे आईएसए कब करेगा इसका आयोजन? 8 सितंबर को, ठीक, 8 सितंबर 2020 को इसका आयोजन करेगा। और जिसका उद्देश्य क्या है, जो कि शुरू से आईएसए का उद्देश्य रहा है कि ऊर्जा को सस्ता बनाना, चुनौतियों का समाधान करने के लिए दुनिया के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को एक साथ लाना, ठीक। यह शिखर सम्मेलन अगली पीढ़ी की सौर प्रौद्योगिकियों का प्रदर्शन करेगा। केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के अनुसार जुलाई 2020 तक भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन कितना था? 35 गीगावाट था, जबकि 22 तक इसको 100 गीगावाट सौर ऊर्जा प्राप्त करने का एक एम्बिशियस लक्ष्य रखा गया है। आईएसए की बात करें तो इसकी शुरुआत भारत और फ्रांस ने मिलकर 2015 में किया था, नवंबर में। कब? कॉप 21 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन के सम्मेलन के दौरान। इसका स्थापना दिवस 11 मार्च 2018 को मनाया गया था और इसका मुख्यालय हरियाणा के गुरुग्राम में है। किस नाम से? राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान में स्थित है। यह ऐसी पहली अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संधि है जिसका मुख्यालय भारत में स्थित है। उद्देश्य आप सभी को पता है कि 2030 तक वृहत स्तर पर सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए 1000 अरब डॉलर का निवेश करना। कर्क व मकर रेखा के बीच 121 अधिक सूर्यताप प्राप्त करने वाले देशों को ऊर्जा उत्पादन के लिए प्रोत्साहित करना।
अगला हमारा केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने हाल ही में उत्कर्ष आंगनबाड़ी केंद्रों के तौर पर विकसित किए गए एक सौ इक्यावन आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए किस ऐप का उद्घाटन किया है? तो इसका नाम है सखी ऐप। इन्होंने कहा कि जिला प्रशासन द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों को उत्कर्ष आंगनबाड़ी केंद्र बनाने के लिए इनका किया गया प्रयास जो है काफ़ी सराहनीय है। इसमें एक वर्ष में 500 और आंगनबाड़ी केंद्रों को उत्कर्ष आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। इस एप्लीकेशन के जरिए सभी उत्कर्ष आंगनबाड़ी केंद्रों को आवश्यक निर्देश दिए जाएंगे और बच्चों के लिए ऑनलाइन शिक्षण का कार्यक्रम भी एप्लीकेशन के जरिए होगा। फिर हमारा यूनाइटेड किंगडम ने भारत में कितने मिलियन पाउंड का इनोवेशन चैलेंज फंड किया है? तो यहाँ पे थ्री मिलियन डॉलर का किया गया है, सॉरी थ्री मिलियन पाउंड का इनोवेशन चैलेंज फंड किया गया है। कोविड नाइन्टीन और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए उद्योगों और शिक्षाविद में भारतीय वैज्ञानिकों का समर्थन करने के लिए यह फंड लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य है यूके की औद्योगिकी की जो रणनीति है उसको उत्प्रेरित करना, जिसका उद्देश्य वैश्विक चुनौतियों का समाधान करना है। इस अनुदान का उपयोग टेक क्लस्टर्स को विकसित करने के लिए किया जाएगा। ठीक, भारत अनुसंधान प्रक्रियाओं को स्वदेशी बनाने के लिए अधिक से अधिक धन देश में लाने का प्रयास कर रहा है और इनोवेशन चैलेंज एक ऐसा ही हिस्सा है इस कदम का। ठीक, तेरह अगस्त 2020 को यूरोपीय संघ ने महिला सशक्तिकरण के लिए प्रोजेक्ट निर्माण श्री शुरू किया। इस परियोजना का उद्देश्य क्या था? आवास क्षेत्र में महिलाओं को कौशल प्रदान करना। इसे उड़ीसा और महाराष्ट्र के चार जिलों में लागू किया जाएगा। इस परियोजना के तहत महिलाओं को आवास क्षेत्र में विभिन्न कार्यों में प्रशिक्षित किया जाएगा। ठीक, और इसकी कुल लागत कितनी होगी? नौ लाख उनचास हजार छः सौ चौरानवे यूरो होगी इसकी लागत। नाइन्टी परसेंट धन यूरोपीय संघ द्वारा प्रदान किया जाएगा और शेष ten percent Habitat for Humanity India द्वारा प्रदान किया जाएगा। यह परियोजना भारत में अपनी तरह की पहली परियोजना है। लगभग तीन हजार महिलाओं को उद्यमशीलता कौशल के तहत प्रशिक्षित किया जाएगा। अगला है हमारा, मोदी जी ने जो भाषण दिया था अपना पंद्रह अगस्त को, इसमें किन दो जानवरों के लिए एक नई परियोजना शुरू की गई थी? तो शेर और डॉल्फिन के लिए नई परियोजना शुरू करने की बात हुई थी। ठीक है, और इसके लिए प्रोजेक्ट डॉल्फिन और प्रोजेक्ट लायन का उद्देश्य क्या था? एशियाई शेरों और उनके परिदृश्य का समग्र रूप से संरक्षण करना। ठीक है, और डॉल्फिन का उद्देश्य क्या था? नदी और महासागरों में डॉल्फिन का सुरक्षा और संरक्षण प्रदान करना। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में पंडित जसराज का निधन हो गया, वह किससे संबंधित थे? तो इनका संबंध शास्त्रीय संगीत से था। जन्म कहाँ हुआ था? 1930 हरियाणा में हुआ था और इन्होंने कई अवार्ड जीते। 1975 में भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री के साथ साथ 1987 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, 1999 में पद्म भूषण से इनको सम्मानित किया गया और साल 2000 में इनको भारत सरकार द्वारा देश के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। ठीक है, अच्छा, एक चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनको 11 नवंबर 2006 को खोजे गए एक हीन ग्रह जिसे वी वी पी थर्टी टू को पंडित जसराज के सम्मान में पंडित जसराज नाम दिया गया है। किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के द्वारा। जसराज जी की बात करें तो ये मेवाती घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि संगीत का एक स्कूल है और ख्याल पारंपरिक प्रदर्शनों के लिए जाना जाता है। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। Thank you friends, thank you so much.